Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं एजिस का पार्ट टू, जिसके साथ हमारा एजिस चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम INSTAGRAM और Facebook पर भी एक्टिव हैं। ये रहे डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर। ये वो टॉपिक्स हैं जो मैं आपको कवर करवाऊँ, करवाने जा रहा हूँ। इन टॉपिक्स को ध्यान से देख लीजिए। इसमें से हम परसेंटेज कर चुके हैं, रेशियो प्रोपोर्शन कर चुके हैं और आज हम एजिस चैप्टर भी ख़त्म कर देंगे। और ये सब टॉपिक्स आपको मिलेंगे इस प्लेलिस्ट में। जिन बच्चों ने एजिस का पहला पार्ट नहीं लगाया उन लोगों के लिए पहले पार्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इस पार्ट को शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप उस पार्ट को पहले ख़त्म कर लें। ये रहा क्वेश्चन। जिन बच्चों ने पहला पार्ट लगाया उन बच्चों के लिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए उस कंसेप्ट के बेसिस पर जो आपने पहले पार्ट में पढ़े हैं, और इसका आंसर जो है कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिए। शुरू करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। तो क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेजेंट एज जो है मदर और डॉटर की वो है सेवन इस टू वन की रेशियो में। चार साल पहले वो थी नाइनटीन इस टू वन की रेशियो में, और अब हमें बताना है कि चार साल बाद मदर की एज क्या होगी। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे। ये कंसेप्ट वैसे मैंने आपको करवाया है, इसमें एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस हुई है जिसकी वजह से मैंने आपको ये क्वेश्चन स्पेशली दिखाया है। ठीक है, सबसे पहले हमने क्वेश्चन शुरू किया उन सब चीज़ों के साथ जो हमें क्वेश्चन में अवेलेबल थी। प्रेजेंट रेशियो लिखी हमने मदर और डॉटर की और पास्ट की रेशियो लिखी नाइनटीन इस टू वन। अब हमें दिख रहा है कि सेवन से नाइनटीन में ट्वेल्व का इंक्रीज़ हो रहा है और वन से वन में कुछ इंक्रीज़ डिक्रीज़ नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहली चीज़ जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताई थी कि रेशियोज़ को बैलेंस करेंगे कैसे। प्रेजेंट एज का गैप निकालेंगे, पास्ट एज का गैप निकालेंगे, वो आ जाएगा प्रेजेंट एज का आ जाएगा सिक्स, पास्ट एज का आ गया एटीन। अब हम हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि पास्ट एज का जो है, जो एटीन है वो प्रेजेंट के साथ मल्टीप्लाई होगा और जो सिक्स है वो पास्ट के साथ मल्टीप्लाई होगा, ऐसा ही पढ़ा था। पर एक और चीज़ हम कर सकते हैं, ये एक नया कंसेप्ट है। इसमें क्या है, जब आपके ऐसे दो नंबर आ रहे हैं जो एक दूसरे के टेबल में आते हैं तो हम उसको वहीं पे रिड्यूस कर लेते हैं। जैसे सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो हम क्या करेंगे, सिक्स को काट के वन लिख देंगे, एटीन को काट के हम लिख देंगे थ्री। अब हमें क्या करना है, हमें थ्री मल्टीप्लाई करना है प्रेजेंट के साथ और वन मल्टीप्लाई करना है पास्ट के साथ। पास्ट के साथ वन मल्टीप्लाई करने पे तो उसकी रेशियो चेंज नहीं होगी, पर प्रेजेंट के साथ थ्री मल्टीप्लाई करने पे हमारी जो न्यू रेशियो होगी प्रेजेंट की वो आएगी कुछ ऐसी। ठीक है, प्रेजेंट रेशियो होगी है हमारी twenty one is to three, past ratio होगी हमारी नाइनटीन इस टू वन। अब हमें पुरानी रेशियोज़ को भूल जाना है, अब हमें इन्हीं रेशियोज़ पे काम करना है। अब आप देख सकते हैं कि प्रेजेंट से पास्ट में दो यूनिट्स का डिक्रीज हो रहा है, मदर के केस में भी डॉटर के केस में भी। अब हमारा क्वेश्चन जो है राइट डायरेक्शन में जा रहा है क्योंकि पास्ट जो है वो कम होना चाहिए प्रेजेंट से। ठीक है, अब उन्होंने क्या कहा है, हमारी रेशियोज में तो हमारे टू यूनिट्स का गैप आ गया। अब उन्होंने क्वेश्चन में कुछ वैल्यू दी होगी जिससे हम कंपेयर कर सकेंगे। तो क्या कहा है क्वेश्चन में लिखा हुआ है यहाँ पर फोर ईयर्स अगो, यानी चार साल पहले।
रेशो में हमारे पास चार साल की क्या वैल्यू आ रही है, दो यूनिट, तो हम इनको कंपेयर कर देंगे, ठीक है। दो यूनिट की वैल्यू आ गई चार, एक यूनिट की वैल्यू आ गई दो। अब उन्होंने पूछा है what will be the mother's age four years from now, यानी आज से चार साल बाद मम्मी की एज क्या होगी। तो उसके लिए पहले हमें उसकी प्रेजेंट एज निकालनी पड़ेगी। प्रेजेंट एज क्या दिख रही है आपको, इक्कीस यूनिट दिख रही है मदर की। अगर एक यूनिट की वैल्यू है दो तो इक्कीस यूनिट की वैल्यू क्या होगी, फोर्टी टू। और उन्होंने पूछा है आज से चार साल बाद क्या होगी, फोर्टी टू में चार ऐड करेंगे तो मदर की एज आएगी फोर्टी सिक्स। चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि मीना जो है एक लड़की, उसकी दस साल पहले शादी हुई थी, आज उसकी एज जो है वो सेवन बाई फाइव टाइम्स है उस एज के जिस एज में उसकी मैरिज हुई थी, यानी दस साल पहले जो उसकी मैरिज हुई थी, आज उसकी एज जो है सेवन बाई फाइव टाइम्स है उस एज के, ठीक है। उसकी डॉटर भी है आज के time पर और उसकी एज है one by five times Meera, Meena की प्रेजेंट एज के, ठीक है। अब उन्होंने पूछा कि मीना की एज की रेशियो, ठीक है, what is the ratio of Meena's age to her daughter age five after five years, यानी कि पाँच साल बाद मीना की और उसकी डॉटर की रेशियो जो है, एज की रेशियो, वो कितनी होगी। हमने लिखा कि जो सेवन बाई फाइव हमें टर्म दी गई थी, मैंने आपको कहा था कि डिनोमिनेटर ही एक ऐसी पार्ट होता है जिससे हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो उन्होंने कहा है उसकी आज की एज जो है सेवन बाई फाइव टाइम्स है उस एज के जब उसकी मैरिज हुई थी। अब एक चीज़ बताइए, वैसे तो आपको ये चीज़ आ जानी चाहिए क्योंकि ये सब कॉमन सेंस पे बेस्ड है। अगर हम उसकी एज को सेवन बाई फाइव को अगर हम तोड़ें, एक एज ले लेते हैं सेवन यूनिट, एक एज ले लेते हैं हम फाइव यूनिट, तो आप क्या बता सकते हैं कि फाइव यूनिट हम उसको कौन सी वाली एज देंगे, यानी कि फाइव यूनिट उसकी प्रेजेंट एज होगी या फिर मैरिज के time वाली एज होगी, और सेवन यूनिट उसकी प्रेजेंट एज होगी या उसकी मैरिज के time वाली होगी। ऑब्वियस सी बात है, मैरिज उसके दस साल पहले हुई थी तो छोटी वाली एज जो होगी वो पहले वाली एज होगी और बड़ी वाली एज जो होगी वो प्रेजेंट होगी। तो फाइव यूनिट हम एज्यूम कर लेते हैं कि उसकी मैरिज के time की एज थी और सेवन यूनिट हम एज्यूम करेंगे कि उसकी आज की एज है। अब उन्होंने क्या कहा है कि उस एज में और आज की एज में दस साल का डिफरेंस है क्योंकि दस साल पहले शादी हुई थी, और रेशियो के हिसाब से जो हमने एज्यूम किया हुआ सेवन यूनिट और फाइव यूनिट, उसके हिसाब से इन दोनों की उस time की और आज के time की एज का गैप टू यूनिट्स का आ रहा है, तो हम उस टेन को इस टू यूनिट टू यूनिट के साथ कंपेयर कर लेंगे। टू यूनिट की वैल्यू आ गई टेन ईयर्स, वन यूनिट की वैल्यू आ गई फाइव ईयर्स। अब मीना की एज अगर हम प्रेजेंट निकाल लें तो वो क्या आएगी, seven into five, seven five से थर्टी फाइव आएगी। नेक्स्ट लाइन कहती है कि उसकी डॉटर की जो प्रेजेंट एज है वो उसकी मदर के वन बाई फाइव है, ठीक है। यानी कि अगर मीना की एज जो है थर्टी फाइव है तो डॉटर की एज क्या होगी, thirty five divided by five, seven years. ये प्रेजेंट एज की बात चल रही है। अब क्वेश्चन कह रहा है what is the ratio of Meena's age to her daughter's age five years later, यानी आफ्टर फाइव ईयर्स, ठीक है, पाँच साल आगे की बात। अगर मीना की एज आज थर्टी फाइव है तो पाँच साल बाद क्या होगी, फोर्टी, और उसकी डॉटर की एज अगर सात है तो पाँच साल बाद क्या होगी, बारह, ठीक है। तो रेशियो क्या आ जाएगी, टेन इज टू थ्री की। जब हम इस रेशियो को फोर्टी इज टू ट्वेल्व को शॉर्ट करेंगे तो ये रेशियो आ जाएगी टेन इज टू थ्री, और यही है वो रेशियो जो हमारा क्वेश्चन डिमांड कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
The product of present age of Sarita and Gauri is 320। अब एक चीज़ देखिए, जब भी हमारा क्वेश्चन आएगा ना प्रोडक्ट ऑफ टू एजेस, जब भी दो एजेस का प्रोडक्ट कहा होगा तो सीधी सीधी सी बात है इस क्वेश्चन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी ही बनेगी, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को बिना क्वाड्रेटिक, अ, इक्वेशन बनाए सॉल्व नहीं कर सकते। तो अगर आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन अच्छी है तभी आप ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, अदरवाइज ऐसे क्वेश्चन को स्किप कर देना। चलो देखते हैं कैसे करना है ये क्वेश्चन। सरिता और गौरी की 320 है, मल्टीप्लिकेशन की गई है उनकी एज इसकी, तो 320 आ रहा है। 8 years from now, from now आज से 8 साल बाद, यानी फ्यूचर की बात की जा रही है। Sarita's age will be 3 times the age of Gauri. तो सरिता की एज जो होगी वो गौरी की एज के 3 टाइम्स हो जाएगी। तो हमें यहीं से पता चल गया सरिता बड़ी है, गौरी छोटी है। What was the age of Sarita when Gauri was born. देख, सबसे पहले उन्होंने, हमने सरिता को एस मान लिया, गौरी को जी मान लिया, उनका प्रोडक्ट लिख दिया हमने 320। अब उन्होंने बात की है 8 ईयर्स फ्रॉम नाउ। सबसे पहले तो जब आएगा 8 ईयर्स फ्रॉम नाउ, आप एस में 8 ऐड कर लोगे, जी में 8 ऐड कर लोगे, क्योंकि 8 ईयर्स जो है तो वो दोनों, दोनों में ऐड होंगे। अब उन्होंने क्या कहा है, 8 ईयर्स के बाद उनकी एक रेशियो दी है जो है थ्री इज टू वन। वो मैंने आपको ऐसे लिख के दिखा दी कि एस प्लस एट और जी प्लस एट जो है वो थ्री इज टू वन की एट रेशियो में है। जब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा S plus eight equals to three G plus twenty four. अब हमने, अ, जो अल्फ़ाबेट वाली टर्म्स है वो एक साइड ले ली और नंबर्स एक साइड ले ली, तो हमारे पास कुछ ऐसा आ गया S minus three G equals to sixteen. अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप पहली वाली इक्वेशन में एस की या जी की कुछ भी वैल्यू कर निकाल लो 320 के नीचे दूसरी टर्म को लेके। फॉर एग्जांपल आपने अगर जी की वैल्यू निकालनी है तो जी की वैल्यू क्या होगी 320 बाई एस, या तो आप वो कर लो, या तो आप ये वाली इक्वेशन से किसी एक की वैल्यू ऊपर वाली इक्वेशन में डाल लो। तो मैं प्रेफर करूंगा कि आप नीचे वाली इक्वेशन में से किसी एक की वैल्यू ऊपर वाले में डालो, क्योंकि वो रेसिप्रोकल में नहीं होगी, आपका क्वेश्चन थोड़ा ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, एस को ले लिया सिक्सटीन प्लस थ्री जी, ठीक है, थ्री जी दूसरी साइड चला गया तो वो सिक्सटीन प्लस थ्री जी हो गया, और वो हमने सबसे ऊपर वाली इक्वेशन में पुट कर दिया। तो हमारे पास कुछ ऐसी आ गई इक्वेशन, सिक्सटीन प्लस थ्री जी को हमने जी से ही मल्टीप्लाई करना है और हमारे उसको 320 के इक्वल कर देना है। ये करने के बाद हमारे पास आएगी three G square plus sixteen G minus three twenty is equals to zero. मैंने आपको क्वेश्चन के स्टार्टिंग में बताया था, ऐसे क्वेश्चन जब भी एजेस के प्रोडक्ट होगा तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाएंगे ही बनाएंगे, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर जो है आपको VISHAL सर कवर कराएंगे। तो इस time मैं बस आपको सीधा सीधा बता रहा हूँ कि फैक्टर्स आए हैं 24 और 40। फैक्टर्स क्या होते हैं, फिर उनको रूट्स में क्या करना, कैसे कन्वर्ट करना है, ये सब आपको VISHAL सर बताएंगे, ये मेरे टॉपिक का हिस्सा नहीं है। मैं बस आपको बता देता हूँ कि फैक्टर्स आए हैं 24 और 20। तो रूट्स आएंगी उसकी ट्वेंटी फोर बाई थ्री और माइनस फोर्टी बाई थ्री। ये कैसे आई ये आपको VISHAL सर ही बताएंगे, ठीक है। ट्वेंटी फोर बाई थ्री आ गई और माइनस फोर्टी बाई थ्री आ गई। माइनस तो जो है वो गौरी की एज माइनस में हो नहीं सकती, तो ऑब्वियस सी बात है गौरी की एज क्या होगी twenty four by three which is eight years, ठीक है। अगर गौरी की एज एट ईयर्स है और गौरी और सरिता का प्रोडक्ट थ्री ट्वेंटी आ रहा है, तो हम थ्री ट्वेंटी से एट को डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास सरिता की एज आ जाएगी। सरिता की एज आ गई हमारे पास फोर्टी ईयर्स। पर क्या उन्होंने क्वेश्चन में सरिता की प्रेजेंट एज पूछी है? नहीं, उन्होंने पूछा है कि what was the age of Sarita when Gauri was born. अब सपोज कीजिए आप आज दस साल के हैं, तो आपके पापा की जो भी एज थी आपके पैदा होने के time वो उससे दस साल ज़्यादा होगी। तो जब आप पैदा हुए होंगे तब तो आप ज़ीरो पे होंगे, यानी कि आज से दस साल पहले की बात। अगर आप आज दस साल के हैं तो आप कब पैदा हुए हैं? आज से दस साल बाद, दस साल पहले, सॉरी, ठीक है, आज से दस साल पहले आप पैदा हुए हैं और आपके पापा की आज जो भी प्रेजेंट एज है हम उससे दस साल माइनस कर दें तो आपके पापा की वो एज आ जाएगी जिस साल आप पैदा हुए थे। वही चीज़ हमने की है। अगर गौरी की एज आज आठ साल है तो सरिता की एज हमने जो निकालनी है वो आठ साल पहले की निकालनी है जब गौरी पैदा हुई थी। फोर्टी अगर सरिता की प्रेजेंट एज है तो फोर्टी में से हम आठ माइनस कर देंगे तो सरिता की एज आ गई थर्टी टू ईयर्स, जो कि वो एज थी जिस साल गौरी पैदा हुई थी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन को पढ़ने में आपको लगेगा कि बहुत आसान है, पर इस क्वेश्चन में एक बड़ी छोटी सी चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। अगर वो छोटी सी चीज़ आप ध्यान नहीं रखोगे आपका पूरा क्वेश्चन ही पलट जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? My grandfather was eight times older than me sixteen years ago, he would be three times of my age eight years from now. What is the new ratio of my age to that of my grandfather now? Present की बात कर रही है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि आज मेरे और ग्रैंडफादर के बीच में रेशियो क्या होगी। ठीक है, सबसे पहले हमने लिख लिया, पास्ट में लिख लिया कि भाई वन इज टू नाइन की रेशियो। अब ये नाइन कैसे आया? हाँ, क्वेश्चन में तो एट कहा हुआ है, एट टाइम्स ओल्डर। ठीक है, तो ये नाइन कैसे आया? अगर आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे तो क्वेश्चन में क्या है, my grandfather was eight time older than me. Than me का मतलब अगर आज मैं वन यूनिट हूँ, मेरी एज अगर आज साल आज है एक साल, तो मेरे जो ग्रैंडफादर है वो मुझसे आठ साल बड़े हैं। बड़े का मतलब कि मेरी एज में आठ साल ऐड होगा। ठीक है, ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये कंसेप्ट समझ आया। अगर सिर्फ लिखा होता my grandfather is eight times the age of me, eight times the age of me, eight times older than me, इन दोनों का डिफरेंस समझिए। अगर लिखा होता eight times the age of me तो आप अपनी एज को वन एज्यूम करते, ग्रैंडफादर की एज आ जाती एट, क्योंकि उन्होंने कहा है कि मेरी एज के एट टाइम्स है। पर उन्होंने एट टाइम्स नहीं कहा, उन्होंने कहा है eight times older than me. ठीक है, ओल्डर देन मी में क्या होगा, आप अपनी एज में वो एट ऐड करोगे। अगर यंगर देन मी होता आप अपनी एज में वो एट माइनस करते। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये तीन चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना आ गया। Eight times age of me, eight times older than me, eight times younger than me, इन चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना अगर आपको आ गया, हम क्वेश्चन में आगे फर्दर चलते हैं। ठीक है, अब ये बात चल रही है कि भाई sixteen years ago, sixteen years ago आप किससे लोगे, प्रेजेंट से लोगे या फ्यूचर से लोगे? ऑब्वियस सी बात है, अगर आप कह रहे हो सोलह साल पहले की बात है तो आप आज से सोलह साल पहले की बात कर रहे हो, तो हम इसमें एक प्रेजेंट भी इंट्रोड्यूस कर देंगे। उसका कहीं यूज़ नहीं होगा, उसका बस गैप निकालने के लिए हमने रखा है। तो क्या है कि पास्ट और प्रेजेंट में सोलह साल का डिफरेंस है और सोलह साल पहले ग्रैंडफादर और मेरे बीच ए वन इस टू नाइन की रेशियो थी। ठीक है, फ्यूचर की बात करते हैं कि आठ साल, आज से आठ साल बाद प्रेजेंट और फ्यूचर में भी आठ साल का गैप है और वन इस टू थ्री आ गई मेरी और ग्रैंडफादर की रेशियो। ठीक है, अब सबसे पहली चीज़ तो हमें भाई इनकी रेशियोज को कॉमन बनाना है। ठीक है, अब कैसे कॉमन बनाना है मैं ये आपको बार बार नहीं सिखाऊंगा, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कैसे कॉमन बनाना है। अब जब हम पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमारी पास्ट की रेशियो चेंज नहीं होगी, वो वन इस टू नाइन ही रहेगी। हमारी फ्यूचर की रेशियो आ जाएगी न्यू, जो कि होगी four is to twelve, one is to three के बजाय हो जाएगी वो फोर इस टू ट्वेल्व। तो आप देख सकते हैं वन और फोर में तीन का एडिशन हो रही है, नाइन और ट्वेल्व में तीन की एडिशन हो रही है। अब आपने देखा कि पास्ट और प्रेजेंट में सोलह का गैप था और प्रेजेंट और फ्यूचर में आठ का गैप था। तो पास्ट और फ्यूचर में क्या गैप होगा, हम वो बीच की जो दो टर्म्स आई हैं सोलह और आठ, सोलह और आठ, उसको ऐड कर देंगे तो पास्ट और फ्यूचर का गैप आ जाएगा। तो पास्ट और फ्यूचर का गैप क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर ईयर्स का, सोलह प्लस आठ ट्वेंटी फोर ईयर्स का। अब क्वेश्चन जो हमने रेशियोज निकाली हैं उसके अकॉर्डिंग तो पास्ट और फ्यूचर में थ्री यूनिट्स का गैप आ रहा है और असली में है ट्वेंटी फोर ईयर्स का, तो थ्री यूनिट्स को हम ट्वेंटी फोर से कंपेयर करेंगे, वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी एट ईयर। अब उन्होंने पूछा what is the ratio of my age of, uh, my age to that of grandfather's age now, present की बात चल रही है, ठीक है। तो आप आपके पास दो ऑप्शन है, ठीक है, या तो आप पास्ट की एज निकालो और उसमें सोलह ऐड कर दो, या तो आप फ्यूचर की एज निकालो और उससे आठ माइनस कर दो, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को फ्यूचर की एज निकाल के आठ माइनस करके, अ, सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो फ्यूचर की एज आ गई भाई, चार यूनिट थी मेरी, बारह यूनिट थी ग्रैंडफादर की, तो चार में आठ ऐड की, हमने मल्टीप्लाई किया तो मेरी एज आ गई भाई थर्टी टू ईयर, वैसे ही ग्रैंडफादर की एज आ गई नाइन्टी सिक्स ईयर। अब हमने प्रेजेंट निकालना है, अब ये तो हम फ्यूचर निकालना है हमने, अब हमें प्रेजेंट निकालना है तो हम एट माइनस कर लेंगे। मेरी एज से एट माइनस होगा ट्वेंटी फोर आएगा, ग्रैंडफादर की एज से एट माइनस होगा एटी एट आएगा। तो इसी की हमें रेशियो बतानी है, तो eight twenty four is to eighty eight आ गई रेशियो, जो को जिसको हम शॉर्ट करेंगे, एट से हम डिवाइड कर देंगे दोनों नंबर को, तो हमारे पास रेशियो आ जाएगी फोर इज टू इलेवन की। यह आया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ए और बी की प्रेजेंट रेशियो दी हुई है भाई टेन इज टू थर्टीन और एट इज टू फिफ्टीन कौन सी रेशियो है? ए की एज आज से दस साल पहले और बी की एज आज से दस साल बाद, समझे? अगर हम आज ए की एज को आज से दस साल पहले एट यूनिट्स दे रहे हैं तो बी की एज को आज से दस साल बाद हमें फिफ्टीन यूनिट्स देना होगा, ठीक है। अब इन्होंने वही चीज़ पूछी है जो बचे हुए गैप हैं, यानी ए की एज दस साल बाद और बी की एज दस साल पहले, इसकी रेशियो बतानी है क्या होगी। अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे चलो देखते हैं। इसमें भी तीन time इवेंट्स आ रहे हैं, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, तो हमने वो लिखे। प्रेजेंट तो ठीक है भाई, सीधा सीधा दिया टेन इज टू थर्टीन। अब ए की एज दस साल पहले यानी पास्ट और प्रेजेंट के बीच दस साल का गैप है। दस साल पहले ए की एज थी एट यूनिट, उस एट यूनिट के अकॉर्डिंग बी की एज आज से दस साल बाद होनी चाहिए फिफ्टीन यूनिट, वो चीज़ हमने भर दी। अब ये क्वेश्चन कैसे करना है, हम ए और बी की प्रेजेंट, प्रेजेंट ही है एक टर्म जो हमें अभी बराबर बराबर दी हुई है, तो हम क्या करेंगे, ए को, ए को टेन एक्स मान लेंगे, बी को थर्टीन एक्स मान लेंगे। अच्छा, ए की एज दस साल पहले यानी टेन एक्स माइनस टेन और बी की एज दस साल बाद यानी थर्टीन एक्स प्लस टेन, ठीक है, और इनकी रेशो हमें दी हुई है एट इज टू फिफ्टीन की रेशो में, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई किया one fifty x minus one fifty is equals to one zero four x plus eighty. हमारे पास फोर्टी सिक्स एक्स की वैल्यू आ गई टू थर्टी, जिससे हमने एक्स की वैल्यू निकाली फाइव। तो फाइव निकालने के बाद हम प्रेजेंट एज निकाल सकते हैं। <clears throat> ये जितने भी हमारी नंबर्स हैं जिनको हमने एक्स एक्स एज्यूम किया हुआ है, ठीक है, तो वो उसमें हम वैल्यू डाल देंगे। अगर ए की present age ten unit ten x थी तो इसकी ए एक्स की वैल्यू पुट करने के बाद ए की एज क्या आ जाएगी फिफ्टी, वैसे ही बी की एज क्या आ जाएगी सिक्सटी फाइव। ए की आ गई फिफ्टी, बी की आ गई सिक्सटी फाइव, ए की दस साल पहले होगी फोर्टी, बी की दस साल बाद होगी सेवेंटी फाइव। तो अगर हमें बी की दस साल पहले की निकालनी है, हम सिक्सटी फाइव में से माइनस कर सकते हैं दस, वैसे ही ए की दस साल बाद की निकालनी है तो हम फिफ्टी में दस ऐड कर सकते हैं। तो ए की एज दस साल बाद आ गई सिक्सटी, बी की आ गई दस साल पहले फिफ्टी फाइव, ठीक है, तो इनकी रेशियो आ गई sixty is to fifty five, वो जो कि है ट्वेल्व इज टू इलेवन। ये सब हमने किया, मुझे लगता है आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी, ठीक है। पर ये जो क्वेश्चन है हमें इस मेथड से नहीं करना, क्योंकि ये मेथड एफिशिएंट ज़रूर है पर हम इसे लॉन्ग मेथड कंसीडर करेंगे। इसे कैसे करना है अब देखते हैं, ठीक है। अब मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। ये क्वेश्चन आप इस मेथड से भी कर सकते हैं, ये भी एक शॉर्ट मेथड ही है, पर जब आपको शॉर्ट से भी शॉर्टर जो मेथड मैं बता सकता हूँ तो आप इस मेथड से क्यों करोगे। ये रहा वो शॉर्टर मेथड, हमने वह वही चीज़ें लिखी हैं एज इट इज़ जो हमें क्वेश्चन में दी थी। अब आपने देखना है ये क्वेश्चन पे आप ये ट्रिक सिर्फ तभी लगा सकते हो जब हमें जो एज का गैप है वो बराबर बराबर, जैसे दस साल पहले की बात की है एज की, ए की एज की एट यूनिट थी, वैसे ही दस साल बाद की बात की है बी की एज की पंद्रह यूनिट थी, और अब जो बचे हुए गैप्स थे वो दस दस साल के, उन्हीं की रेशो हमें बतानी थी। अगर हमें क्वेश्चन में दस दस के बजाय पूछ लिया होता पाँच या सात, तब हम ये ट्रिक अप्लाई नहीं कर सकते जो मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। ये ट्रिक सिर्फ तभी अप्लाई होगी तो जब हमारे बचे हुए गैप्स की रेशो हमें जो एज है वो सेम होगी, दस साल दस साल ही दी होगी और हमें बचे हुए जो गैप्स हैं उनकी रेशो पूछी होगी, ये सिर्फ तभी अप्लाई होगी। कुछ नहीं करना है अपनी ट्रिक में। जब आपने देखा कि सारे एज के गैप बराबर हैं तो आपने इंडिविजुअल इंडिविजुअल के जो एज का गैप है वो निकालना है। जैसे ए का पास्ट में था आठ, तो प्रेजेंट में है दस, कितने यूनिट का इंक्रीज हो रहा है, दो यूनिट का, तो प्रेजेंट और फ्यूचर में भी दो यूनिट का ही इंक्रीज होना चाहिए। जब आप दस में दो ऐड करोगे तो फ्यूचर की रेशियो जो वैल्यू होगी वो होगी ट्वेल्व यूनिट। वैसे ही हम देखेंगे बी को, बी की अगर फ्यूचर में पंद्रह और प्रेजेंट में है तेरह, तो प्रेजेंट से फ्यूचर में कितने यूनिट ऐड हो रहे हैं, दो यूनिट, ठीक है। वैसे ही हमारे पास्ट से प्रेजेंट के बीच भी दो यूनिट ही ऐड होनी चाहिए। अब किस नंबर में दो यूनिट ऐड करोगे तो आएगा तेरह, वो आप ऐड करोगे ग्यारह में, तो ग्यारह आ गया बी का पास्ट, ठीक है, और इन्हीं की रेशियो पूछी हुई है तो बारह इस टू ग्यारह आ गया सीधा सीधा इनका आंसर। वो पिछला मेथड लगा के इतना बड़ा सॉल्व करके भी बारह इस टू ग्यारह ही आया और ये शॉर्ट ट्रिक लगा के भी बारह इस टू ग्यारह ही आया। और मैंने आपको बता दिया कि ये शॉर्ट ट्रिक कहाँ अप्लाई होगी और कहाँ नहीं अप्लाई होगी, ठीक है।
इसी के साथ हम आज का सेशन एंड करते हैं और आपके एजेस के जितने भी कंसेप्ट हैं वो सारे कवर हो चुके हैं। और मैं चाहूँगा कि ये वाले कंसेप्ट करने से पहले आप अपने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर के कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, उससे आपको इस चैप्टर को आसानी से पढ़ने में बहुत हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपको ये चैनल की वीडियोस समझ आ रही हैं, आसान लग रही हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और इसी के साथ हमारे जो आज की वीडियो है इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.